हेलो एबरिवान वेलकम और माई हिंदी ग्यान बोध यूटूब चैनल तो आज के इस वीडियो में हम दो ऐसी उनिवस्टी है जहां से प्यच्ड एडमिशन की अपडेट निकल के आई है तो इन दोने उनिवस्टी की डिटेल को आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं काफी सारी ऐसी उनिवस्टी हैं जिन्नोने PhD एडमिशन की नोटिफिकेशन को निकला हुआ है one by one करके उन सारी उनिवस्टी के ओपर हम वीडियो बनाने वाले हैं साथ बने रहेगा, तो पहली जो इनवस्टी है, कर्नाटक University है, धारवार से, तो यहां पर इसका जो नोटिफिकेशन निकाला गया है, कर्नल इंग्लिस दोनों ही निकाला गया है, यह नीचे अप्लिकेशन फार्म है, तो हम इंग्लिस में इसके नोटिफिकेशन को करना चाहते हैं तो अप्लाइ कर सकते हैं क्योंकि करनाटक यहां पर कंपटीशन बहुत कम होता है अगर आप अप्लाइ करते तो आपके चांसे ज्यादा रहते हैं इस युनिवस्टी में आपको सीट मिलने की तो नीचे स्क्रोल डाउन करते हुए अलेजिबिल्टी देख ले है यहां पर जो आपका स्वलेबस से प्यज लेवल का होगा और दो पेपर होने वाले हैं और आपका एग्जामंगा मिनिमाम आपकां मंस जो होना है एक्जाम में minimum marks for entrance test 100 marks का होने वाला है MCQ type questions होंगे और syllabus क्या होने वाला है आपका वही क्या है यहाँ पर course subject PG level का होने वाला है 100 questions पूछे जाएंगे और 50 आपका question जो है research methodology से 50 आपका PG's का पूछा जाएगा question जो आपके PG level का होने वाला है आपका entrance test का जो minimum duration 120 मिनट का है venue आपका वही करनाटक में होने वाला है और merit list किस तरह से बनेगी वह आप check out कर लिजिएगा यहाँ पर कौन-कौन से candidate exempt रहेंगे इस entrance test से वो सारा यहाँ पर mention किया गया है तो नीचे और स्क्रोल डाउन करेंगे तो यहाँ पर देखिए वेकंसी के लिए faculty of arts में तीसे चौथे नबर पर है यहाँ पर हिंदी जिसमें तीन सीट है किस काटेगरी में तीन सीट है वो mention नहीं किया गया लेकिन टोटल तीन सीट है हिंदी में Commerce में, Education में, Management में, Social Science में यहाँ पर seat PhD के लिए available है चेक आउट कर लिजिएगा, interested है तो Social Science and Technology में भी available है निचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो यहाँ पर फीज दी गई है, Total Feast यहाँ पर अप्लिकेशन फीज जो है 2200 रुपे है, 1000 SST के लिए दिया गया है और निचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो यहाँ पर exemption fees भी दी गई है, Cast-wise तो यहाँ पर जो आपकी last rate होने वाली application form अप्लाई करने की 10-4-2023 Monday और entrance test आपका 5-5 Friday को होने वाला है और यहाँ पर जो qualified candidate है उनकी list लग जाएगी 12-5-2023 Friday को date of interview आपका 22-5-2023 को होने वाला है और यहाँ पर mention है देख लीजिएगा नीचे और scroll down करेंगे यह 6 पेच का आपका यह notification है नीचे यहाँ पर address दिये गए है और दूसरी जो university है तेजपूर university जो की एक central university है इसके यहाँ पर admission section पर जब जाएंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट आप प्रोग्राम schedule पर click करेंगे तो किस किस department का किस date को exam होने वाला है वो सब mention है तो PhD के लिए यहाँ पर जो date दी गई है देखिए कौन सी date को PhD का entrance test होने वाला है यहाँ पर mention है मैं आपको यहाँ पर ढूलना पड़ेगा पीएचडी इन हिंदी तो पीएचडी इन हिंदी है किस डेट को 28 मई को दो पीम से चार पीम पीएचडी इन हिंदी संडे को आपका यहाँ पर entrance test होने वाला है और नीचे scroll down करेंगे तो यहाँ पर यूजी लेवल का दिया गया है प्रोग्राम और उसका कोड पीजी लेवल का भी दिया गया है लेकिन हमें यहाँ पर पीएचडी का चाहिए था तो पीएचडी का आपका 28 मई को यहाँ पर entrance test होने वाला है और नीचे यहाँ पर back जाएंगे तो इसके notification को आप देख सकते है तो मैंने देख लिया यहाँ पर download करके तो मैं आपका बता देती हूं 28 दिन 2030 को यह आउट हुआ है नीचे और scroll down करेंगे तो इसकी application fees दी गई है यहाँ पर देख लीजिए 800 है 400 रुपे ऐसी यहाँ पर OBC के लिए CSTPWD के लिए यहाँ पर 400 रुपे है और 800 journal के लिए है और लास्ट डेट अप्लाई करने की 30-4-2023 है टेस्ट कब होंगे वह आपके यहाँ पर mention किया गया चपी सताई 28 माई को तो यह सारा notification में detail दी गई है तो यह दो यूनिवस्टी है आगे के वीडियो में हम और वी यूनिवस्टी से वीडियो बनाने वाले हैं जिसमें PhD के लिए recruitment और PhD अपडेट चाहते हैं वो बने रही है तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए topic के साथ धन्यवाद